आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Baan Education में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं Sainik School Entrance Exam Class 6 के मैथ के एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है LCM और HCF। और मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा चैप्टर है LCM and, and HCF, ये हमारा Sainik School Entrance Exam के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर हमारा ये है, क्योंकि LCM का यूज़ आपको फ्रैक्शन में भी आने वाला है और फ्रैक्शन का यूज़ आपको बहुत सारे चैप्टर में आने वाले हैं। तो जब आपका LCM और HCF बहुत ही अच्छा होगा तो आप फ्रैक्शन कंप्लीट कर लीजिएगा, और फ्रैक्शन आपका अच्छा होगा तो और सारे चैप्टर जो है वो आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए हमारा जो चैप्टर है उसको स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा वीडियो होने जा रहा है ये LCM and HCF का पार्ट 1 होने जा रहा है, जिसमें हम पढ़ेंगे Multiple क्या होते हैं और Factors क्या होते हैं। हिंदी मीडियम में भी पढ़ाऊंगा और इंग्लिश मीडियम में भी पढ़ाऊंगा। तो Multiple और Factors से जो है वो एक अलग हमारा टॉपिक है, इससे भी हमारे क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए हमारा जो चैप्टर है उसको हम फाइनली स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं गुणनखंड, जिसको हम फैक्टर बोलते हैं। ये फैक्टर हमारा क्या होता है, और मैं आपको बता दूं कि ये जो फैक्टर Multiple, इन दोनों का आपको बहुत ही ज़्यादा जरूरत पड़ेगा जब आप LCM और HCF वाला चैप्टर बनाइएगा, तो ये दोनों चीज़ का बहुत ही ज़्यादा जरूरत पड़ने वाला है। इसलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये Factors क्या होता है। तो यहाँ पे मैं आपको हिंदी मीडियम में भी पढ़ाऊंगा और इंग्लिश मीडियम में भी पढ़ाऊंगा। जो भी डिफिनीशन होगा उसको हिंदी में भी बताऊंगा, इंग्लिश में भी, भी बताऊंगा, ताकि कोई अगर हिंदी मीडियम वाला बच्चा हो या इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा हो तो दोनों को ये जो सारा चीज़ है वो समझ में आ जाए। तो पहला हमारा डिफिनीशन, किसी दी गई संख्या में जितनी संख्याओं से पूरा पूरा भाग लग जाता है उन सभी संख्याओं को दी गई संख्या का गुणनखंड या अपवर्तक या फैक्टर कहा जाता है। तो मान लीजिए अगर हमारे पास कोई संख्या है, उसको जो जो संख्या भाग दे, दे सकता है वो उसका फैक्टर होगा। मैं अभी आपको डिफिनीशन बता रहा हूँ, मैं इसका एग्जाम्पल भी आपको बताऊंगा, इसलिए आपको सिर्फ और सिर्फ घबराना नहीं है। ये मैं आपको, ये जो भी मैं अभी आप, आपको डिफिनीशन बता रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि ये जो सारा चीज़ है वो अपने कॉपी में नोट कर ले, तो कोई इसका थ्योरी अगर समझ में आ गया आपको तो आपको इसका प्रैक्टिकल समझ में आएगा ही। तो यहाँ पे देखिए, if a number is exactly divisible by another number without leaving any remainder, then the second number is said to be the factor of the first number. तो ये हमारा है क्या, वो अब मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए अब यहाँ पे हमारे पास दो, एक नंबर है वो है हमारा दो। अब हम देखते हैं कि दो को कौन-कौन सी संख्या भाग दे सकता है, वो हम देख लेते हैं। तो दो को जो है वो सबसे पहला संख्या जो भाग देगा वो हमारा एक होगा, और फिर हमारे पास जो दो को भाग देगा वो है दो। तो ये जो दो संख्या आपको दिख रहा होगा वन और टू, ये हमारा क्या है, ये वन और टू जो आपको दिख रहा होगा ये हमारा Factors हुआ।
वन और टू जो है वो हमारा Factors हुआ। किसका Factors हुआ? दो का फैक्टर हुआ। तो मैं आपको बताया कि Factors हमारे क्या होते हैं, Factors जो हैं वो हमें बताते हैं कि अगर हमारे पास कोई एक नंबर है और इस नंबर को जो जो संख्या भाग दे रहा है वो संख्या उसका फैक्टर हुआ। जैसे मैं यहाँ पे हमारे पास एक नंबर था दो, तो हम देखें कि दो को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, तो दो को एक भाग दे सकता है और फिर दो जो है वो अपने आप को भाग दे सकता है। तो ये जो हुए एक और दो, ये हमारे दो के फैक्टर हुए। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब मैं एक और संख्या ले रहा हूँ। अब हम देखते हैं कि चार के कौन कौन से फैक्टर है, यानी कि गुणनखंड है। चार को कौन कौन सी संख्या जो है वो भाग दे सकता है। तो चार को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, तो सबसे पहले चार को एक भाग दे सकता है। फिर अब थोड़ा सा दिमाग लगे कि चार को कौन भाग दे सकता है, दो भाग दे सकता है। हाँ, तो चार को दो भी भाग दे सकता है। अब क्या चार को तीन भाग दे सकता है? नहीं, तो चार को चार भाग दे सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चार को एक भाग दे रहा है, चार को दो भाग दे रहा है, चार को चार भाग दे रहा है। तो ये जो ये एक दो और चार क्या हुए, ये चार के फैक्टर हो गए, क्योंकि ये जो है वो चार को भाग दे रहा है। और वहीं पे अगर मैं आपको बोलूँ कि ये जो तीन है वो हमारा फैक्टर है कि नहीं चार का, तो नहीं चार का, ये हमारा चार का फैक्टर नहीं है, क्योंकि चार को ये भाग नहीं दे पाएगा। चलिए अब ये जो सारा चीज़ है वो आपको यहाँ से भी क्लियर होने वाला है। तो हम हमसे पूछा जा रहा है कि हमें फैक्टर लिखना है इन सारे का। तो देखिए दो को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, तो दो को सबसे पहले एक तो सारा नंबर को भाग देगा, तो एक, और फिर दो को देखिए आप दिमाग लीजिएगा कि दो को कौन कौन सी संख्या भाग देगा, तो दो को दो भाग दे सकता है। अब यहीं पे देखिए छः को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, एक भाग दे सकता है। अब यहाँ पे देखिए एक जो है वो छः को सिक्स बार में भाग दे देगा। अब दो भी जो है इसको भाग देगा, क्योंकि दो से आप अगर छः को भाग दीजिएगा तो तीन बार में क्या होगा, ये हमारा कट जाएगा। अब एक दो क्या तीन भाग दे सकता है? हाँ तीन भी भाग दे सकता है कि दो बार में भाग लग जाएगा। फिर चार नहीं दे सकता है, पाँच नहीं दे सकता है, अब जो है इसको छः भाग दे सकता है। अब यहाँ पे देखिए अब पंद्रह को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, तो पंद्रह को एक भाग दे सकता है, दो भाग नहीं देगा, तीन भाग दे सकता है, चार भी भाग नहीं देगा, पाँच भाग दे सकता है। पाँच के बाद मैं आपको बता दूं ना तो इसको छः देगा, ना सात, ना आठ, नौ, दस। तो इसको मैं आपको बता दूं कि इसको जो है अब सिर्फ और सिर्फ पंद्रह भाग देगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये जो एक और दो आपको दिख रहा होगा, ये हमारा क्या हो गया, ये जो है वो हमारे हो गए फैक्टर ऑफ टू। ये हमारे Factors ऑफ टू क्यों हो गए, क्योंकि ये एक और दो जो है वो दो को भाग दे रहा है। अब यहाँ पे देखिए छः, तो ये एक दो और तीन छः क्या हो गए, ये जो हो गए वो हमारे हो गए Factors ऑफ सिक्स, ये हमारे सिक्स के फैक्टर हो गए। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पे देखिए अब मैं थोड़ा बड़ा बड़ा नंबर ले रहा हूँ, बड़ा बड़ा नंबर। अब देखिए चौबीस को कौन कौन सी संख्या भाग दे, दे सकता है। हो सकता है कि शुरुआत में आपको ये जो सारा चीज़ है वो बनाने में थोड़ा सा टाइम टेकिंग लगे, लेकिन जैसे जैसे आप इस टाइप के क्वेश्चन कीजिएगा, बहुत सारे प्रैक्टिस आप कीजिएगा, ये जो सारा चीज़ है वो आपसे बन जाएगा। अब चौबीस को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, चौबीस को एक भाग दे सकता है, चौबीस को दो भी भाग दे सकता है, तीन भी भाग दे सकता है, चार भी भाग दे सकता है, छः भी दे सकता है, आठ भी दे सकता है, बारह दूनी चौबीस होता है, बारह भी दे सकता है और चौबीस भी होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो भी नंबर अभी मैं आपको लिखा हूँ वो दो का फैक्टर है, यानी कि गुण सॉरी चौबीस का फैक्टर है, ट्वेंटी फोर का फैक्टर है, क्योंकि ये जो भी नंबर है वो ट्वेंटी फोर को क्या कर सकता है, वो भाग दे सकता है। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा तो आप देखिए यहाँ पे चार है, तो चार को टेस्ट करना है कि क्या चार जो है वो चौबीस का फैक्टर होगा। तो हाँ, आप देखिएगा कि ये जो चार हो वो चौबीस को भाग दे सकता है छः बार में, और छः को जो है वो इसको चार भाग में भाग दे सकता है। तो ये जो सारे नंबर है वो फैक्टर हो गए। और छत्तीस को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, तो एक भाग दे सकता है, दो भाग दे सकता है, तीन भी भाग देगा, चार भी भाग देगा, चार के बाद इसको छः भाग देगा, नौ भाग देगा, और उसके बाद इसको बारह भाग देगा, बारह के साथ साथ इसको अट्ठारह भी भाग देगा और छत्तीस भी भाग देगा। तो यहाँ पे आप एक चीज़ एक चीज़ आप गौर कीजिएगा कि एक जो है वो सारे नंबर को भाग दे रहा है और दूसरा नंबर सारे नंबर जो है वो अपने आप को भाग दे पा रहे हैं। तो ये जो है ये आपको पैटर्न आपको मिला होगा। अब यहाँ पे देखिए सौ को आपको क्या करना है, सौ का इसका जो फैक्टर आपको अभी अपने कॉपी में लिखना है कि सौ को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है। लेकिन मैं आपको आपके सुविधा के लिए के लिए बता देता हूँ कि छः सौ को एक भाग दे देगा, दो भी भाग दे देगा, चार भी इसको भाग दे सकता है, पाँच भी इसको भाग दे सकता है, पाँच के बाद इसको दस भाग दे सकता है, दस के बाद दो जो है वो इसको बीस भाग देगा, फिर पच्चीस भाग देगा, और फिर जो है इसको पच्चीस के बाद इसको पचास भी भाग दे सकते हैं कि पचास जो है दो बार में इसको भाग देता है, और फिर जो है इसको सौ जो है वो खुद अपने आप को भाग दे देगा। तो ये जो भी नंबर आपको दिखे हैं, ये जो भी नंबर है ये क्या हो गए, ये सारे के फैक्टर हो गए। अब हम फैक्टर से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। तो पहला हमारा फैक्ट क्या बोल रहा है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पहला हमारा फैक्ट बोला है किसी संख्या का पहला एवं सबसे छोटा अपवर्तक एक होता है। The smallest and first factor of any number is one. तो हमारा बोल रहा है कि किसी भी संख्या का पहला और सबसे छोटा फैक्टर जो है वो वन होता है। तो यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ। तो देखिए दो का सबसे छोटा फैक्टर और पहला फैक्टर वन है, छः का सबसे पहला और सबसे छोटा फैक्टर वन, पाँच पंद्रह का सबसे छोटा और पहला फैक्टर वन। अब यहाँ पे देखो ट्वेंटी फोर का पहला और सबसे छोटा फैक्टर वन, छत्तीस का सबसे छोटा और सबसे बड़ा गुणनखंड जो है वो हमारा एक हो एक हो गया, और वहीं पे सौ का भी हमारा एक है। तो यही जो है वो हमारा बोला था कि सबसे छोटा फैक्टर जो है वो किसी संख्या का और पहला फैक्टर होता है वो हमारा एक होता है। अब है हमारा किसी संख्या का सबसे बड़ा और सबसे अंतिम अपवर्तक संख्या स्वयं होती है। The greatest and last factor of any number is the number itself. तो हमारा बोल रहा है कि अगर दो का सबसे बड़ा और सबसे लास्ट फैक्टर दो ही होगा तो दो है, छः का सबसे लास्ट और सबसे बड़ा फैक्टर छः होगा, और वहीं पे पंद्रह का सबसे बड़ा और सबसे लास्ट फैक्टर जो है हमारा वो पंद्रह खुद ब खुद होगा। वहीं पे देखिए चौबीस का सबसे बड़ा और सबसे लास्ट फैक्टर हमारा चौबीस, छत्तीस का भी सेम हाल है, सौ का भी हमारा सेम हाल। तो ये तो था हमारा वो इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। अब हम क्या करते हैं, तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। तो तीसरा हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला है कि किसी संख्या का अपवर्तकों की संख्या निश्चित होती है। Number of factor is fixed in any number. तो हमारा बोला है कि किसी भी नंबर का जो फैक्टर के जो संख्या होते हैं ना वो हमारे फिक्स होते हैं। देखिए यहाँ पे मैं आपको बोल रहा हूँ फैक्टर का संख्या, जैसे मैं एक एक का कितने फैक्टर हैं, तो एक के दो फैक्टर हैं, सॉरी दो के दो ही फैक्टर हैं, एक और साथ में साथ दो। अब आप दो का कितना भी फैक्टर निकाल लीजिए, आपको कितना मिलेगा, दो ही फैक्टर मिलेंगे, दो फैक्टर, दो फैक्टर आपको मिले। नंबर मैं आपको गिन के बता रहा हूँ कि दो ही फैक्टर हो गए। अब यहाँ पे देखिए छः के कितने फैक्टर हैं, वन टू थ्री फोर, तो फैक्टर की संख्या कितना है इसका, चार है। पंद्रह का कितना है, चार है। तो यहाँ पे आप देखिएगा कि ट्वेंटी फोर का भी हमारा कितना है, आपको एक फिक्स नंबर मिलेगा, थर्टी सिक्स का भी आपको फिक्स नंबर मिलेगा और सौ का भी आपको फिक्स नंबर मिलेगा। मतलब कि जो भी नंबर होते हैं उनके जो फैक्टर की जो संख्या होते हैं वो हमारा फिक्स होते हैं। समझ में आया, अनगिनत किसी भी नंबर का फैक्टर नहीं होगा। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं। तो अगला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किसी संख्या का अपवर्तक संख्या से छोटा या संख्या के बराबर होता है। The factor of any number is small और इक्वल टू the number. तो हमारा बोला है कि किसी संख्या का जो फैक्टर है या तो उसके इक्वल टू होगा या उससे छोटा होगा। जैसे मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो के फैक्टर क्या है, एक और दो। तो दो के फैक्टर आप देखिएगा कि इसका जो भी बड़ा फैक्टर हो या तो दो होगा या दो से छोटा ही होगा। जितने भी फैक्टर होंगे या तो दो होंगे या दो से छोटे होंगे। तो देखिए दो है या दो से छोटा है। छः का क्या है, छः हो सकता है लेकिन छः से बड़ा कभी नहीं होगा। कभी भी जो फैक्टर है उस नंबर से बड़ा नहीं होगा, बिगर जो है वो कभी नहीं होगा। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, कभी भी किसी नंबर का जो फैक्टर होते हैं उस नंबर से बड़ा नहीं होते। जैसे मैं दो का फैक्टर कभी भी दो से बड़ा नहीं होगा, छः का फैक्टर कभी भी छः से बड़ा नहीं होगा, पंद्रह का पंद्रह नहीं होगा। तो अब ये जो भी पॉइंट था वो मैं आपको समझा दिया। चलिए अब हम जान लेते हैं कि Multiple, जिसको हम गुणज भी बोलते हैं, गुण्य भी बोलते हैं, अपवर्त्य भी बोलते हैं, ये हमारा क्या होता है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं आपको इसको इसका डिफिनीशन बता देता हूँ। तो उन सभी संख्याओं को किसी दी गई संख्या का गुणज Multiple कहा जाता है जो दी गई संख्या से पूर्णतः विभाजित हो। तो यहाँ पे क्या हुआ, Multiple जो है वो हमारा क्या है, फैक्टर का जस्ट उल्टा है। अब यहाँ पे देखिए, if a number is exactly divisible by another number, तो देखिए ये हमारा क्या बोल रहा है कि अगर हमारे पास कोई एक संख्या है और उस संख्या उस संख्या जिस जिस संख्या को भाग दे सकती है वो उसका फैक्टर हुआ। जैसे मैं Multiple हुआ, सॉरी मैं फैक्टर बोले। अब देखिए दो, दो का हमें क्या करना है, Multiple. तो दो जो है हमारा वो कौन कौन सी संख्या को भाग दे सकता है, ये हमारा Multiple होता है। और फैक्टर हमारा क्या होता था कि फैक्टर जो संख्या को जोन जोन संख्या भाग दे सकता था वो हमारा क्या होता था, वो हमारा फैक्टर। तो Multiple क्या हुआ, इस दो दो जो है वो कौन कौन सी संख्या को भाग दे सकता है, वो संख्या क्या होंगे, इसके फैक्टर होंगे। तो दो क्या कर सकता है, सबसे पहले अपने आप को भाग दे सकता है, दो चार को भी भाग भाग दे सकता है, दो जो है वो छः को भी भाग दे सकता है, दो जो है वो आठ को भी भाग दे सकता है, दो जो है वो दस को भी भाग दे सकता है, दो जो है वो बारह को भी भाग दे सकता है, वहीं पे दो जो है चौदह को भी दे सकता है, सोलह को भी दे सकता है। अब यहाँ पे जो यहाँ पे ये हमारा रुकने वाला नहीं है, और भी बहुत सारे नंबर है जिसको दो जो है वो भाग दे सकता है। तो देखिए दो जो है वो अपने आप को भाग दे सकता है, दो जो है चार को भी भाग देगा क्योंकि दो बार में कट जाएगा, दो जो है वो छः को कितने बार में भाग दे देगा, तीन बार में, दो जो है वो आठ को कितने बार में भाग देगा, आठ चार बार में। अब दो जो है वो दस को पाँच बार में। तो यहाँ पे ये ये आपको जो भी नंबर दिख रहे हैं, ये जो भी नंबर आपको दिख रहे हैं, ये क्या हुआ, ये जो है वो Multiple हुए। किसका Multiple हुए, ये जो हुए वो Multiple ऑफ टू, ये दो के फैक्ट दो के Multiple हो गए, मतलब कि दो जो है वो इनको इनको भाग दे सकता है। Multiple मतलब कि जो संख्या हमारा भाग दे सकता है अगली संख्या को, वो उसके Multiple हो गए। अब Multiple अब कैसे लिखा जाता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो Multiple लिखने में कुछ नहीं, आपको क्या करना है, दो का पहाड़ा आपने पढ़ा होगा, आपने टेबल पढ़ा होगा। मल्टीप्लिकेशन टेबल क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन जो टेबल हो, होता है वो हमारा कुछ नहीं, बस दो का Multiple बताने का काम करता है। जैसे मैं देखिए दो को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, तो दो अपने आप को भाग दे सकता है, फिर दो जो है चार को भाग देगा, आठ को भाग देगा, छः को भाग देगा, फिर आठ को भाग देगा, फिर दस को भाग देगा, फिर बारह को भाग देगा, फिर बारह के बाद ये चौदह, और इसी तरह जो है ये हमारे बहुत सारे नंबर को क्या दे, दे सकते हैं, भाग दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देख सकते हैं कि ये मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ दो का टेबल लिख रहा हूँ, दो का क्या कर रहा हूँ, मल्टीप्लिकेशन टेबल लिख रहा हूँ। तो कभी भी आपसे पूछ ले कि दो का Multiple कौन सा नंबर होगा, तो आप कुछ नहीं, दो का टेबल आपको जहां तक आता है दस बार बीस बार वो आपको लिख देना। अब यहाँ पे देखिए चार को, चार का Multiple लिखना है, मतलब कि चार कौन कौन सी संख्या आपको भाग दे सकता है, चार अपने आप को भाग दे सकता है, आठ को भाग दे सकता है हमारा चार, फिर जो है वो बारह को भाग दे सकता है, फिर बारह के बाद ये सोलह को भाग दे सकता है, सोलह के बाद ये अट्ठारह को भाग दे सकता है, बीस को भाग दे सकता है, चौबीस को भाग दे सकता है, और भी बहुत सारे नंबर है जिसको ये जो है चार हमारा भाग दे सकता है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, हम कुछ नहीं देख रहे हैं, हम टेबल लिख रहे हैं सिर्फ। छः को देखें, छः बारह, कुछ नहीं करना है आपको, क्या करना है सिर्फ छः का क्या करना है, आपको टेबल लिख देना है, जहां तक आपको आता है आप लिख दीजिए, कुछ नहीं समझने वाला कुछ चीज़ है नहीं। Multiple मतलब कि ये जिस चीज़ को, अब देखिए बारह का पूछ रहा है तो बारह का बारह का आप खुद अपन अपने से बना लीजिए, क्योंकि कुछ नहीं आपको टेबल लिखना है। अब हम क्या करते हैं, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। जैसे में हमने Multiple के भी बारे में जाना, फैक्टर के बारे में जाना था, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो हमारा इंपॉर्टेंट पहला पॉइंट है the first multiple of any number is the number itself. तो हमारा बोल रहा है कि किसी नंबर का पहला Multiple वो नंबर खुद होता है। तो हाँ, यहाँ पे देखो दो का पहला Multiple दो, चार का चार, छः का छः, और यहाँ पे बारह का जो है हमारा वो बारह हो जाएगा। अगला हमारा अगला पॉइंट जो है वो हमारा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, it is impossible to find the last and largest multiple of any number.
तो हमारा बोल रहा है कि किसी संख्या का लास्ट और सबसे अंतिम Multiple निकालना असंभव है। हाँ, तो ये असंभव है। आप कभी भी दो का सबसे लास्ट क्या कर सकते हैं, लास्ट Multiple इसका नहीं निकाल सकते हैं। आप इसका सबसे लास्ट Multiple कभी नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि आप दो को कितना बार भी मल्टीप्लाई करते जाइए ये जो है वो हमारा बनते रहेगा, नया संख्या बनते रहेगा। इसलिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉसिबल है ये सब चीज़ हमसे मालूम करना। अब आगे हमारा multiple of any number is infinite. तो मैं आपको बोल दिया कि Multiple जो किसी भी नंबर का जो Multiple होते हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा इनफाइनाइट होते हैं, मतलब कि आप नहीं गिन सकते हैं। किसी भी नंबर का जो Multiple होता है वो अनंत होता है, कोई भी नंबर हो जाए उसका Multiple जो है वो अनंत है। आप कभी भी अपने पूरा लाइफ टाइम आप इन सारे नंबर का Multiple निकालते रह जाएगा, आपसे कभी नहीं निकलने वाला। अगला पॉइंट हमारा बोला है multiple of any number is equal और ग्रेटर देन the number. मतलब कि हमसे पूछ रहा है कि अगर कोई हमारे पास, अब देखिए किसी संख्या का जो Multiple होता है उस संख्या के बराबर होता है या उससे ज़्यादा होता है। तो देखिए दो का Multiple क्या है, या तो हमारा दो है या दो से ज़्यादा है, दो से छोटा कभी नहीं होता था होगा। अब यहाँ पे देखिए चार का Multiple क्या है, हमारा चार है या चार से बड़ा है। छः का क्या है, या तो हमारे पास छः है या छः से बड़ा है। और बारह का Multiple क्या है, हमारा बारह है या बारह से बड़ा है। तो यहाँ पे आपको समझने वाली चीज़ ये है कि किसी संख्या का जो Multiple है वो हमारा क्या होगा, उस संख्या खुद हो सकता है या संख्या से बड़ा हो सकता है। तो यहाँ पे ये जो सारा चीज़ है वो समझ में आ गया होगा। अब हम क्या करते करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। तो हम देख लेते हैं कि प्रीवियस ईयर में हमारे किस टाइप के क्वेश्चन जो हैं वो पूछे जाते हैं, वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखें, और इसी टाइप के जो क्वेश्चन है वो हमारे एंट्रेंस एग्जाम में भी आते हैं, इसीलिए ये जो सारा चीज़ है वो आपको बहुत ही ध्यान से देखना है। तो हमसे पूछा जा रहा है कि छः के गुणनखंडों की संख्या, the number of factor thirty six है। तो आपसे पूछ रहा है कि 36 के फैक्टर कितने होंगे, 36 के फैक्टर का नंबर पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 36 के फैक्टर निकालेंगे। तो 36 को 36 के फैक्टर, तो 36 को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है ये हमें निकालना है। तो 36 को एक भाग दे देगा, दो भी भाग देगा क्योंकि 18 बार में भाग लग जाएगा। फिर मैं आपको बोल दूं कि इसको तीन भी भाग देगा, फिर चार भी इसको भाग देगा, चार के बाद इसको छः भी भाग देगा, नौ भी भाग देगा, उसके बाद बारह भी भाग दे सकता है, बारह के बाद अट्ठारह और छत्तीस। तो ये जो भी संख्या देख रहे हैं, जो भी नंबर आया है वो हमारे फैक्टर आए हैं। किसके फैक्टर, 36 के, 36 के गुणनखंड आ गए। अब हमको क्या करना है, इस 36 के गुणनखंड के संख्या निकालना है कि 36 के कितने गुणनखंड हैं। तो गिन लीजिए आप, आपको 36 का कितना मिलेगा, one two three four five six seven eight nine. तो 36 के कितने फैक्टर है, तो 36 के जो है वो 9 Factors हैं।
और ऊपर तो मैं आपको सारा फैक्टर बता दिया, तो हम क्या करेंगे, 9 में टिक मार देंगे। तो ये जो सारा चीज़ है वो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन के तरफ देखते हैं। अगला हम क्वेश्चन है हमारा 24 के गुणनखंडों की संख्या, the number of factor 24 है। तो 24 को कौन कौन सी संख्या भाग दे सकता है, उनकी संख्या हमें बताना है। तो 24 को 1 भाग देगा, 2 भी भाग देगा, इसको 3 भी भाग दे सकता है, 4 भी भाग देगा, 5 नहीं भाग दे सकता है तो 5 हम नहीं लिखेंगे, 6 दे सकता है, 7 नहीं दे सकता है, फिर 8 देगा, 8 के बाद 9 नहीं दे सकता है, 9 10 11 नहीं दे सकता है, 12 दे सकता है, और 24 जो है खुद अपने आप को भाग दे सकता है। तो अब अब हमें क्या करना है, इसके नंबर निकालने हैं, ये जो भी फैक्टर आए हैं इनके नंबर, तो 1 2 3 4 5 6 7 8। तो यहाँ पे क्या हो रहे हैं, 8 फैक्टर आ रहे हैं, 8 फैक्टर। तो हम क्या करेंगे, हमसे पूछ रहा है कि फैक्टर क्या नंबर, तो 8 है, तो 8 में हम क्या करेंगे, टिक मार देंगे, टिक मार देंगे हम 8 में। अब यहाँ पे एक जो क्वेश्चन है वो हमारा Multiple से रिलेटेड है। तो हमारा क्वेश्चन क्या बोला, 25 से छोटे 3 के गुणजों की संख्या, write the number of multiple of 3 which are below 25। तो हमें क्या करना है, 3 के Multiple निकालना है जो हमारा क्या हो, 25 से छोटा हो। तो 3 के Multiple निकालने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम 3 का टेबल लिख देंगे। तो हम क्या करेंगे, 3 का टेबल मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, क्योंकि Multiple में क्या करते हैं, हम टेबल निकालते हैं। मल्टीप्लिकेशन टेबल में आपको बताया 18 के बाद 21, 24, 27। अब मैं क्या किया, ये 3 का टेबल निकाल दिया। तो 3 का टेबल हमसे कहाँ तक पूछ रहा था, 25 से छोटा पूछ रहा था। तो, तो 25 से छोटा क्या, 27 तो हमारा आएगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, 27 जो है ये हमारा नहीं आने वाला, तो 27, तो 24 क्या होता है, 25 से अंदर, तो तो 24 के बाद जो भी हमारे Multiple आए हैं उसको गिन के हमको बताना है। तो 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 8 क्या हुए, 8 जो है वो Multiple हुए। तो हम क्या करेंगे, 8 में टिक मार देंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा था, 27 तो सबसे पहले आएगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, 27 को कट कर दिए। फिर हम क्या किए, 25 से छोटा Multiple पूछ रहा था, तो 24 जो है वो हमारा 25 से छोटा है ना, तो हम टिक मार दिए।
तो यहाँ पे मैं आपको LCM एंड HCF का Multiple and Factor जो टॉपिक है वो पढ़ा दिया। अब अगले वीडियो में मैं आपको LCM कैसे निकाला जाता है, स्पेशल वीडियो रहेगा हमारा LCM कैसे निकाला जाता है और उससे रिलेटेड हमारे जो भी क्वेश्चन होंगे जो हमारा पूछा गया वो सारे मैं आपको करवाने वाला हूँ। तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल Baan Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे Sainik School से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट के वीडियो मिल जाएंगे और सारे सब्जेक्ट के स्टडी मटेरियल भी मिल जाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।